हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में आपका आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन। देखिए, ड्राइवर की भर्ती उसके बाद में शुरू हुई थी। ड्राइवर की भर्ती में पूरा सौ नंबर का रिटन टेस्ट के आधार पर मेरिट बनेगी, लेकिन जो ट्रेड्समैन है उसमें मेरिट लिस्ट किस प्रकार बनेगी, ये जो एडवर्टीज़मेंट है, एडवर्टीज़मेंट का पेज नंबर चौदह है, रिलेवेंट पैरा, वो हम देखते हैं कि merit list in each category namely U R, S C, S T, O B C and ex serviceman will be drawn on the basis of marks obtained by the candidates in the professional trade test and written test, यानी दोनों के आधार पर मेरिट बनेगी। अभी बहुत सारे कैंडिडेट्स को ये डाउट है कि मेरिट क्या सिर्फ रिटन के आधार पर बनेगी या मेरिट ट्रेड के नंबर भी जुड़ेंगे और किस आधार पर जुड़ेंगे, और वो जो नंबर आपके ट्रेड टेस्ट के शो किए हुए हैं, जो साइट पे शो होता है आपका, क्या वो वेटेज निकाल कर दिया गया है। पूरा इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे। और दूसरा पॉइंट हम ये भी यहाँ पे डिस्कस करेंगे कि ट्रेड टेस्ट के नंबर क्यों जोड़े जा रहे हैं जब जनवरी एक 2016 से ये भारत सरकार ने रूल लागू कर दिया था कि ग्रुप बी और सी की भर्तियों में ट्रेड टेस्ट के नंबर नहीं जोड़े जाएंगे। अब यहाँ पर वेटेज कैसे किया है, वेटेज जो है, वेटेज जो 60% वेटेज रिटन टेस्ट का किया गया है और 40% जो है वो ट्रेड टेस्ट का वेटेज किया गया है। अब एक बात मैं आपसे देखिए और कहना चाहूँगा कि आप लोग ये वीडियो देखने के बाद में कुछ हमारे साथी जो हैं वो बड़ा खिलाफ हमारे खड़े हो जाते हैं, बहुत सारे भद्दे कमेंट्स करना शुरू कर देते हैं। यहाँ मैं आपको एक बात बता दूं कि ना तो हम भर्ती होने वाले कैंडिडेट हैं और ना ही हम आपको प्रेरित कर रहे हैं कि आपको क्या करना है। हम एक सच्चाई आपके सामने रख रहे हैं, जो करना है वो आपने निर्णय करना है। हम किसी को ये नहीं कह रहे हैं कि आप ये कीजिए, आप वो कीजिए, आप ये मत कीजिए। जब जनवरी 10 2021 को आपका रिटन एग्ज़ाम हुआ था, तब हमने एक पॉइंट हमने उठाया था कि ओएमआर शीट में हिंदी और इंग्लिश का ऑप्शन नहीं था। ये पॉइंट के आधार पर हमने कहा था कि इसको चैलेंज किया जा सकता है, इसको कैंसिल करवाया जा सकता है, लेकिन वो सात दिन भी नहीं हुए थे। संडे को आपका एग्ज़ाम हुआ था और फ्राइडे को ही उसका ऑर्डर आ गया था कि ये एग्ज़ाम जो है वो रिटन एग्ज़ाम आपकी कैंसिल हो गई थी। उसके बाद ओएमआर शीट की वजह आपका एग्ज़ाम जो है वो कंप्यूटर बेस हो गया, सीबीटी आपका हो चुका है। मार्क्स बहुत अच्छे हैं कैंडिडेट्स को, 48 तक भी मार्क्स हैं, लेकिन ट्रेड टेस्ट में साढ़े सोलह ही नंबर हैं, तो वो कहाँ तक पहुँचते हैं और जिसको दोनों में 35 है वो कहाँ तक पहुँचते हैं, और जिसको एक में 40 और दूसरे में उसको 35 है वो कहाँ तक पहुँच सकते हैं, वो भी देखिए हम आपको बता देंगे इसमें। अब ये जो है इस पर जो प्रश्नवाचक चिन्ह है वो क्यों लग रहा है, इस पर प्रश्नवाचक चिन्ह इसलिए लग रहा है कि कुछ हमारे साथी जो हैं उन्होंने हमें हमारे साथ डिस्कस किया, हमें उन्होंने पूछा कि डीओपीटी का जो लेटर जो 1 जनवरी 2016 से जो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का आदेश है कि किसी भी प्रकार का ग्रुप बी और सी की वैकेंसी जो है उसमें इंटरव्यू बंद है, तो उसमें क्या स्किल टेस्ट भी कवर होता है या ट्रेड टेस्ट भी क्या उसमें कवर होता है।
अब ये आपको दिखा देते हैं यहाँ पे ऑफिस मेमोरेंडम डेट क्या है इसका, वो आप देख लीजिए, उनतीस दिसंबर को ये इशू हुआ है डीओपीटी। इसका पैरा एफ जो है उस पर आप जाते हैं, उसमें साफ लिखा हुआ है, आप इसका चाहें तो आप ट्रांसलेट करके आप इसको गूगल ट्रांसलेट कर लीजिए। इसमें क्या लिखा हुआ है, it is also clarified that as skill test और physical test is different from interview. ये जो ट्रेड टेस्ट और स्किल टेस्ट है, जब ड्राइवर की भर्ती 2015 से पहले जो ड्राइवर की भर्ती हुई थी उसमें भी ट्रेड टेस्ट के मार्क्स होते थे, लेकिन इस बार आईटीबीपी ड्राइवर, आईटीबीपी खुद अपनी भर्तियों में ये विसंगति, ये असमानता क्यों रख रही है कि एक भर्ती में ट्रेड टेस्ट के मार्क्स जोड़े जा रहे हैं, दूसरी भर्ती में ट्रेड टेस्ट के मार्क्स नहीं जोड़े जा रहे मेरिट निर्धारण में। ऑफिस मेमोरेंडम के पैरा एफ में साफ है कि however these test will only be of qualifying nature, assessment will not be done on the basis of marks for such test. यानी जो ट्रेड टेस्ट और स्किल टेस्ट है उसके बेस पे असेसमेंट नहीं होगा, असेसमेंट सिर्फ रिटर्न के आधार पर होगा, इंटरव्यू के आधार पर असेसमेंट नहीं होगा ग्रुप बी और सी में। तो ये जो आपका जो आईटीबीपी का जो भर्ती है ये ग्रुप सी में आती है, इसके ऊपर ये नियम लागू क्यों नहीं हो रहा है, इसी की हम बात कर रहे थे। कल एक वीडियो इसका बनाया, उसके बाद काफ़ी विरोध होने लगा, हमें ये भी कहा जाने लगा कि आप अपना काम करो। हम बिल्कुल अपना काम कर रहे हैं और देखिए इस तरीके के हमने काम करके और कैंडिडेट्स को गाइड करके बहुत सारे साथियों की मदद की है। अब हम देखिए आपको दिखाते हैं कि जो फॉर्मूला है उससे दोनों के यदि मार्क्स काउंट होते हैं तो वो फॉर्मूला कैसे काम करेगा। अब ये मेरिट निर्धारण का जो फॉर्मूला है आईटीबीपी कांस्टेबल ट्रेड्समैन मेरिट में यदि ट्रेड टेस्ट के नंबर जुड़ेंगे तो किस फॉर्मूले से जुड़ेंगे आप खुद देख लीजिए। और यह तब हो रहा है जब 1 जनवरी 2016 से सभी ग्रुप बी और सी की भर्तियों में interview, skill test, trade test सभी बंद हैं। अब कुछ हमारे साथी जो ये कहते हैं कि आप अभी बोल रहे हैं बात, आप 2017 में क्यों नहीं बोले? हम बिल्कुल बोले थे 2017 में भी, और जो ऑफलाइन तैयारी करने वाले हमारे स्टूडेंट्स हैं उनको भी ये बात बोले थे, लेकिन वो स्टूडेंट एक्चुअली अभी तक इसके भरोसे नहीं बैठे रहे। वो उनमें से कितने ही बीएसएफ, दो भर्तियाँ बीएसएफ की हो चुकी, भर्ती हो गए, एसएससी जीडी में भर्ती हो गए, एसएसबी ट्रेड्समैन में भर्ती हो गए, पुलिस राजस्थान की दो भर्तियाँ उसके बाद में हो गई हैं, वो सब भर्ती हो चुके हैं। इसलिए हम ये बात अभी हमें इसलिए बोलनी पड़ रही है क्योंकि अभी आप फॉर्मूले में आपको दिखा देंगे कि नाइंसाफ़ी किस कदर होगी और जो मेहनत वाले जो साथी हैं वो कैसे पिछड़ जाएंगे। हम ये नहीं कहते कि जिसको ट्रेड टेस्ट में अच्छा मार्क्स मिला है उन्होंने मेहनत नहीं की, उन्होंने भी बहुत मेहनत की है, सभी ने मेहनत की है। देखिए मेहनत के बिना तो वो जो ट्रेड टेस्ट में जिनको 36 बन रहा है वो नहीं बनेगा, वो भी मेहनत किया है, बहुत शानदार मेहनत किया है। और जो रिटर्न में 48 ले रहा है वो भी कोई चीटिंग करके रिटर्न में 48 नहीं ले रहा, वो भी मेहनत किया है, दोनों ही मेहनत की है। लेकिन हम बात उसकी कर रहे हैं जो समानता की बात है कि जब सभी डिपार्टमेंट्स में, सभी मिनिस्ट्रीज़ में ये ऑफिस मेमोरेंडम लागू कर दिया गया तो आईटीबीपी के ऊपर लागू क्यों नहीं है और ये लागू कैसे करवाया जा सकता है वो हम आपको बता देते हैं। यहाँ पर देखिए क्या है कि दो कैंडिडेट हैं यहाँ पर, एक है कैंडिडेट ए। कैंडिडेट ए जो है ये काम करते हैं, ये सपोज कीजिए कि ये कैटरिंग का काम करते हैं, होटल लाइन में काम करते हैं, बहुत अच्छे कुक हैं, ये कुक से भर्ती ये देखते हैं और इनको पढ़ाई जो है वो भी ये ठीक कर रहे हैं, लेकिन अपने ट्रेड की इनको मास्टरी है। 50 में से ट्रेड में इनको 45 मिल जाता है। अब 45 मिल जाता है तो वेटेज निकाल कर वो कितना बनता है, वेटेज देख सकते हैं आपकी 50 में से, यानी कि 50 में से मिलता है 45, तो एक में से कितना मिलेगा, 45 बटा 50 हो गया। गुना वेटेज कितना है उसका, 40% वेटेज है, तो ये 9 और 9 4 36 नंबर उनके बन गए इसमें। अब आप लोग ये कहेंगे कि हमने तो नहीं देखा ट्रेड टेस्ट में किसी को 36 नंबर है क्या। देखिए आपने नहीं देखा, आप तो अपना जानते हैं, दूसरे का आपको क्या पता कितना नंबर है। वो तो तब मिलेगा आपको जब लिस्ट आएगी और उसमें ट्रेड में 36, रिटर्न में 30 और कैंडिडेट भर्ती हो गया। उधर रिटर्न में 40, ट्रेड में 16.5 या रिटर्न में 45, ट्रेड में 16.5, वो कैंडिडेट्स भर्ती नहीं हो पाए, तब आपको पता चलेगा। ऐसा पहले भी हुआ, ड्राइवर भर्ती जो पिछली हुई थी उसमें भी ये हुआ था, 2015 की ड्राइवर भर्ती में, उसमें भी ट्रेड के मार्क्स थे, ट्रेड में बहुत ज़्यादा मार्क्स थे कैंडिडेट को और रिटर्न में नॉर्मल मार्क्स थे, वो कैंडिडेट भी भर्ती हो गए। रिटर्न में बहुत अच्छे थे, उसके बावजूद भी ट्रेड में कम होने की वजह से वो आउट हो गए। और वही ड्राइवर की भर्ती जो है अभी उसमें सिर्फ मेरिट निर्धारण रिटर्न के आधार पर बनाई जा रही है। अब रिटर्न में इनको यदि 35 नंबर, 35 क्वेश्चन सही हैं तो 35 सही है, तो देखिए 35 का कितना मिलेगा, 35 कितने में से ले रहे हैं वो, 35 वही 50 में से ले रहे हैं, और इसका वेटेज रिटर्न का कितना बनेगा, रिटर्न का 60 का वेटेज बनेगा।
तो ये हो गया सात और सात छः बयालीस। अब बयालीस और छत्तीस, ये इनका नंबर कितना हो जाता है, इनका मार्क्स हो जाता है बयालीस और कुल ट्रेड, कुल अंक ट्रेड और रिटर्न के दोनों के मिलाकर इनके हो जाते हैं सेवेंटी एट। अब ये सेवेंटी एट हो गए, ठीक है, एक कैंडिडेट लेना है तो सेवेंटी एट वाला जो है वो अभी टॉपर है। अभी देखिए दूसरा जो कैंडिडेट बी है वो भी बहुत बढ़िया मेहनत करते हैं, रिटर्न भी बहुत अच्छा है, वो तैयारी बहुत शानदार करते हैं, वो भी कैटरिंग का काम करते हैं, उन्होंने भी पराठा पूड़ी चिकन बहुत अच्छा बनाया उन्होंने भी। ट्रेड टेस्ट में उनको 50 में से 25 अंक मिला। अब आप देख सकते हैं एक को तो 50 में से 25 मिलता है, दूसरे को 50 में से 45 मिलता है। मेहनत दोनों की कैसी है आप खुद समझ सकते हैं। यहाँ पे दोनों ने मेहनत की है। वेटेज निकालकर इनका कितना होता है, वेटेज निकालकर इनका 20 होता है। और मैं आपको बता दूं कि हमारे बहुत सारे जो साथी हैं उनका 20 भी वेटेज नहीं निकल रहा है, उनका वेटेज जो है वो साढ़े सोलह निकल रहा है, सोलह पॉइंट पाँच पर उनके मार्क्स हैं। तो ये अभी 20 हमने कर लिया, हमने हम साढ़े सोलह, सोलह पॉइंट पाँच नहीं रखना चाहते, 20 रख लिया। रिटर्न में 45 क्वेश्चन सही है, रिटर्न में 48, 49 भी सही है कैंडिडेट्स के, क्योंकि जो पेपर जो था वो उसका लेवल ऐसा नहीं था कि उसमें 50 में से 50 भी नहीं ले सके कैंडिडेट। वेटेज निकालकर इनका 45 जो है वो कितना हो जाता है, 45 कितने में से लिया है, 45 लिया है 50 में से, तो 60 में से कितना होगा, ये हो जाएगा 9 और नौ छः चौवन। अब चौवन इसमें यदि आप जोड़ देते हो तो चौवन और 20 ये तो चौहत्तर ही हुआ। जो इनके साथी दूसरे हैं कैंडिडेट ए जो हैं उनको तो 78 हो रहा है, रिटर्न में 35 लिया था, लेकिन ट्रेड में किस आधार पर क्या क्राइटेरिया ट्रेड के मार्क्स का है वो आपको खुद को पता चल रहा है यहाँ पे। देखिए हम किसी ऑर्गेनाइजेशन की के, के ऊपर यहाँ पर आरोप नहीं लगा रहे हैं, हमारे पास में कोई प्रूफ नहीं है ऐसा कि हम आरोप लगा दें। हम तो सिर्फ एक कायदे की बात कर रहे हैं कि डीओपीटी का जो ऑफिस मेमोरेंडम है उसको लागू क्यों नहीं किया जा रहा, उसकी पालना क्यों नहीं की जा रही, क्योंकि हमारे जिन साथियों को ये डाउट हुआ कि मैंने बहुत अच्छा ट्रेड टेस्ट किया था लेकिन मेरे को साढ़े सोलह ही नंबर है और मेरे को रिटर्न में मुझे 48 है। अब 48 जो है वो कितने में से है, 50 में से है, और वेटेज निकालकर वो कितना होता है, वेटेज निकालकर जो है वो होता है 60 में से यदि वेटेज निकालते हैं उसका तो वो कितने मार्क्स हो जाएंगे, और वो उसमें यदि साढ़े सोलह अपन जोड़ेंगे तो भी कितना होता है वो भी आप देख सकते हैं। इनका जो तीसरा साथी है उसको भी मैं आपको बता दूं, उसको ये वेटेज निकाल कर होता है 57.6 होता है। अब 57.6 उसमें आप जोड़ दीजिए साढ़े सोलह जो है उसका 16.5 उसका रिटर्न का है, सॉरी ट्रेड का है। ट्रेड में मैक्सिमम कैंडिडेट्स को 16.5 है तो भी उसका चौहत्तर पॉइंट एक ही होता है, यानी कि वो जो 35 नंबर लेकर ट्रेड में भी 36 ले रखा है उससे वो डाउन है अभी भी। आप खुद समझदार हैं, चार साल से आप मेहनत कर रहे हैं, अच्छी बात है, हम भी चार साल से आपके साथ इस मेहनत में शामिल हैं। लेकिन अभी विडंबना यह है कि हमारे पास जो स्टूडेंट्स पढ़ रहे थे वो चार साल वाले जो है ऑफलाइन जो तैयारी कर रहे थे वो नहीं है हमारे पास में। और द, 10 जनवरी को जब एग्ज़ाम हुआ था उसको उस उसको ओएमआर शीट में हिंदी और इंग्लिश का विकल्प नहीं था। उस समय हमने एडवोकेट का इंटरव्यू भी किया और उसके बाद हम तीन दिन तक एडवोकेट के दफ्तर में कंटिन्यू हम गए थे, लेकिन कोई कैंडिडेट उस समय वहाँ पर नहीं आया था। अभी इसमें कुछ हमारे साथी ऐसे हैं कि जिनकी ये शिकायत जो है वो कहते हैं कि ये गलत हो रहा है, मेरे को 48 मार्क्स है तो या मेरे को 45 मार्क्स है या मुझे 42 मार्क्स है या मुझे 40 मार्क्स है। मेरिट का निर्धारण जो है वो सिर्फ और सिर्फ रिटर्न के आधार पर होना चाहिए। और डीओपीटी का लेटर जो है वो उनके पास में है ऑलरेडी। ये डीओपीटी का लेटर जो आपको दिखाया है ये हमारे पास में नहीं है, आप इसका पीडीएफ के लिए हमें मैसेज नहीं करना। हम नीचे डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप लिंक दे रहे हैं, जिस लिंक में कुछ वो कैंडिडेट्स जुड़े हुए हैं जो इस पूरा प्रोसेस जो है इसको इसके लिए रिप्रेजेंटेशन दे रहे हैं वो, तो आप भी उनके साथ यदि जुड़ना चाहते हैं तो आप उनके साथ जुड़ सकते हैं। यदि आपको वीडियो से कोई आपत्ति है तो देखिए आप कमेंट करना आपका हक है, लेकिन कमेंट करते समय आप भाषा की मर्यादा का विशेष ध्यान रखें, क्योंकि जब हम इस तरह का देखिए वीडियो बना सकते हैं और कानूनी जानकारी दे सकते हैं तो हम कानूनी कार्रवाई भी हम करना जानते हैं। लेकिन आप स्टूडेंट हैं इसलिए आपको सिर्फ आगाह कर रहा हूँ। जय हिंद।